बेल आइकन को दबाइए ताकि आपके फ़ोन के बजे घंटी जब भी हो मेरे चैनल पर न्यू वीडियोस की एंट्री। नारियल फोड़ना हमेशा एक टफ जॉब रहा है। चलिए आज इसे आसान बनाते हैं। नारियल में से मैंने पानी निकाल लिया है। अब इसे मैं जाली रख करके स्टैंड पर चढ़ा देती हूँ। इसे एक एक मिनट करके चारों ओर घुमाते हुए हम हल्का हल्का इसे गर्म करेंगे। देखिए देखिए चारों तरफ इसे हम संडासी की मदद से या किसी भी चीज़ से इसे चारों तरफ घुमाएंगे। ज़्यादा नहीं जलाना है और बस एक से दो मिनट इसे चारों तरफ से ऐसे ही सेक लेना है। और घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। इसका शेल ऊपर से हल्का हल्का ब्लैक दिख रहा है, पर नारियल में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और हाँ, आपको मेरी वीडियो हेल्पफुल लगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और लाइक ज़रूर करें। चारों तरफ से ये बिल्कुल गर्म हो चुका है। अब मैं इसे चूल्हे से उतार दूंगी और थोड़ा ठंडा होने के लिए छोड़ दूंगी। नारियल के ऊपर छेद से इसे मैंने पानी पहले ही निकाल लिया था। नारियल बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब मैं इसे सिलबट्टे के लोहे से साइड साइड से इसे टैप कर देती हूँ। आप किसी हल्के हथौड़े से भी कर सकते हैं ताकि इसका शेल इससे अलग हो जाए। देखिए, शेल बिल्कुल अलग हो गया है, बट नारियल में कोई नुकसान नहीं है। ये बिल्कुल वैसा साबुत ही बना हुआ है। चलिए अब इसे काट के भी आपको दिखाते हैं। चलिए नारियल को काट के दिखाते हैं। सबसे आसान तरीके से नारियल निकालने का ये तरीका है। आप इसे एक बार घर में ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ हमारी वीडियो को ज़रूर शेयर करिए। देखिए नारियल बिल्कुल साबुत बना हुआ है। अब इससे आप कोई भी रेसिपी बनाइए और एंजॉय कीजिए। बाय।